Smart and legal guidance. Download the application now.
नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने बिल्कुल क्लैरिफाई करने वाला हूं। बहुत लोगों के मन में अपने डाउट होते हैं कि सर मैं अपना वकालत अपना करना चाहता हूं, बट क्वेश्चन यहाँ पे मेरे मन में ये है कि सर मेरा जो पर्टिकुलर वकालत करने का जो एक्सपीरियंस है वो कब से काउंट होना शुरू होगा। सर इसके बारे में कोई क्लैरिफिकेशन मुझे कहीं से मिलती नहीं है। इसका आंसर क्लियर कट हमारे को कहां पे मिलेगा? इसका आंसर हालांकि वैसे तो जनरल भाषा में यही है कि अगर आप अपना एक बार एल एल बी पूरी कर लेते हो, अपना स्टेट bar council के अंदर एनरोलमेंट करा लेते हो, अपना ए आई बी का पेपर क्लियर कर लेते हो, अपना bar association के अंदर अपना एज अ रजिस्टर्ड रजिस्टर अपना करा लेते हो, उस दिन से आपका जो है एक्सपीरियंस एज एन एडवोकेट आपका काउंट होना शुरू हो जाता है। सीधी सी बात है। अब ये बात मैं अपने मुंह से बोल रहा हूं तो ये तो आपको बस मेरे बात को कोई भी रिबट कर सकता है। किसी को लगेगा कि नहीं आप तो सर झूठ बोल रहे हो, आपकी बात तो बस आपके द्वारा बोली गई है, इसका सर कहीं ना कहीं क्लैरिफिकेशन तो होगा, कोई अपना कोर्ट का जजमेंट तो होगा। अभी रिसेंटली यहाँ पे पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के सामने यही सेम मुद्दा आया था। यहाँ पे पंजाब सरकार ने अपनी नोटिफिकेशन निकाली थी ए डी ए के एग्जाम को की भर्ती करने के लिए, अपना असिस्टेंट डिस्ट्रिक्ट अटर्नी की भर्ती करने के लिए, साथ ही में डिप्यूटी डिस्ट्रिक्ट अटर्नी की भर्ती करने के लिए। यहां पे सरकार के द्वारा यहां पे अपनी नोटिफिकेशन में बोला था कि भाई अगर आपको अपना एक्सपीरियंस वकालत का, लीगल प्रोफेशन का एक्सपीरियंस अपना शो करना है ना, प्रूव करना है, तो आपने हर साल छह अपने कोर्ट के अंदर अपना अपीयर हुए होंगे, लड़े होंगे केस को, एक साल में छह केस के बारे में आपको डिटेल्स जमा करानी पड़ेगी। अगर आप अपना एक साल में छह केस के अंदर आप लड़े हो, अपीयर हुए हो, कोई ना कोई आपने मैटर आर्ग्यू करा है, कोई रिलीफ दिलाई है या कुछ भी डेट भी ली है, तो आपको वो अपने एक साल में छह केस अपने शो करने पड़ेंगे। अगर आप हमारे को ये बात शो कर दोगे तो हम मान लेंगे कि भाई आपका लीगल प्रोफेशन का एक्सपीरियंस है जितना हमें चाहिए, बात ही खत्म। अब यहां पे पंजाब सरकार के द्वारा ये अपना आ, एक डिमांड रखी गई थी। अब आप लोग मुझे बताओ, ये पंजाब सरकार ने जो ये डिमांड रखी है भाई ये गलत है या नहीं है? एक जो व्यक्ति होता है एज एन एडवोकेट, उसने अपना ए आई बी भी क्लियर कर लिया, अपना स्टेट bar association में रजिस्ट्रेशन भी करा लिया है। अब उस व्यक्ति के पास अपना ऑप्शन होता है ना कि भाई वो कोर्ट में प्रैक्टिस करे या अपना जितने अदर अथॉरिटीज होती हैं, अदर अपनी बॉडीज होती हैं, जैसे कंज्यूमर कोर्ट हो गए, ट्राइब्यूनल्स हो गए, आर्बिट्रेशन के मैटर्स हो गए, फैमिली कोर्ट के मैटर्स हो गए, और अपने एन आई एक्ट के ट्राइब्यूनल्स हो गए, रेंट एंड रेंट कंट्रोल के अपने ट्राइब्यूनल्स हो गए, भाई वहां पे जाके भी तो वो प्रैक्टिस कर सकता है। केवल उसके पास यही चीज थोड़ी ना, यही बा, ये बाउंड बाउंड्री थोड़ी ना कि भाई तुम बस कोर्ट में प्रैक्टिस करोगे और किसी जगह पे तुम प्रैक्टिस नहीं कर सकते, तुम कोई क्वासी जुडिशियल बॉडीज में जाके प्रैक्टिस नहीं कर सकते, कोई भी जुडिशियल बॉडीज में जाके तुम प्रैक्टिस नहीं कर सकते। क्या ऐसा वकील के ऊपर बार लगा होता है? क्या यहाँ पे बाउंड करा होता है? क्या उसको मजबूर किया होता है? क्या उसके ऊपर बंदिशें ऐसी होती है? नहीं होती। तो जब पंजाब सरकार ने ऐसा नोटिफिकेशन निकाला कि आपको एक साल में छह केस में आप अपीयर हुए हो, अपना ये शो करना पड़ेगा एज एन एडवोकेट के तौर पे एक्सपीरियंस जब जब भी हम आपका मानेंगे, तो यह तो ये तो पंजाब सरकार ने एक तरीके से वकीलों को बाउंड कर दिया, वकीलों के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया कि आप कोई अन्य जुडिशियल बॉडीज या क्वासी जुडिशियल बॉडीज में आप जो है प्रैक्टिस कर रहे हो तो हम आपका वकालत का एक्सपीरियंस नहीं मानेंगे। ये तो गलत बात होगी, सीधी सी बात है भाई। वकील है हम, हमारे पास पूरा अधिकार है। हमारे पास कोई मैटर आएगा अपना चेक बाउंसिंग का, तो हम नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में जाके, ट्रिब्यूनल्स में जाके हम वहां पे केस लड़ेंगे। रेंट का कोई मैटर आएगा, रेंट कंट्रोल ट्रिब्यूनल जितने भी होंगे हम वहां वहां जाके केस लड़ेंगे। कंज्यूमर कोर्ट का कोई मैटर आएगा हम वहां जाके केस लड़ेंगे, या अदर कोई भी मैटर, या मेरे को लीगल एडवाइस देनी है भाई, मेरे को कोई केस लड़ने के लिए मेरे पास कोई नहीं आ रहा है, मेरी लीगल नॉलेज इतनी बढ़िया है, कोई मेरे से लीगल एडवाइस लेने आ रहा है, तो मैं अपनी लीगल एडवाइस का जो फीस चार्ज कर रहा हूं एज एन एडवोकेट के तौर पे क्लाइंट को अपना लीगल एडवाइस करते हुए, तो क्या मेरा वकालत का एक्सपीरियंस काउंट नहीं होगा? यह माना जाएगा कि मैं एडवोकेट नहीं हूं, यह माना जाएगा कि मैं प्रैक्टिसिंग एडवोकेट नहीं हूं। तो पंजाब सरकार ने जो नोटिफिकेशन निकाली कि आप वकील जब भी माने जाओगे, आप प्रैक्टिसिंग एडवोकेट जब भी माने जाओगे जब एक साल में आप छह केस अपना हमारे को शो करोगे, ये तो एक तरह से गलत बात है यार। ये तो आर्बिट्रेरी डिसीजन है। ये तो वकीलों की जो शक्तियां हैं, वकीलों के पास जो अधिकार हैं अलग अलग जाके जगह पे काम करने का वकालत के प्रोफेशन में ही, तो वो तो रोका जा रहा है एक तरह से। तो यही बात Punjab and Haryana high court के सामने आई। Punjab and Haryana high court ने क्लियर तौर पर बोला है भाई, एक जो वकील होता है प्रैक्टिसिंग एडवोकेट, वो जब भी माना जाता है जब उसको bar association अपना सर्टिफिकेट दे देती है। bar association का सर्टिफिकेट लेने के बाद में एक वकील कहीं पे भी जाके प्रैक्टिस करे, कहीं पे भी जाके, उसको अपने आप को प्रूव करने की जरूरत नहीं होगी कि भाई मैं प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हूं, ये देखो ये रहा सर्टिफिकेट, ये देखो ये रहा कोर्ट का ऑर्डर, ये देखो ये रहा कोर्ट का जजमेंट, ये देखो ये रहा इस कोर्ट के अंदर मैं यहाँ पे एज एन एडवोकेट यहाँ पे केस लड़ा था, देखो इस कोर्ट में मैंने ये जो है अपना एक्सपीरियंस यहाँ पे लिया था। ये चीज प्रूव करने की वकील को कोई जरूरत नहीं है। बस वकील को अपना शो करना है, ये देखो मेरा bar association का सर्टिफिकेट, एआईबी एआईबी वगैरह के बाद ही तो आपका होता ही है, तो bar association का मेरा सर्टिफिकेट देखो यहां पे मेरे को bar association ने मेरे को सर्टिफिकेट इशू करा हुआ है, बस ये सर्टिफिकेट आप दिखा दोगे, काम खत्म। इस तारीख से, जिस तारीख पे आपका bar association के सर्टिफिकेट पे जो तारीख लिखी होगी उसी तारीख से आपका एक्सपीरियंस काउंट होना शुरू हो चुका है, यह मान लिया जाएगा। एक वकील को और कोई भी चीज प्रूव करने की जरूरत नहीं है, और एक चीज और भी कोई चीज वकील को प्रूव करने की जरूरत नहीं है कि वो अपना कोर्ट में प्रैक्टिस करता है, क्वासी जुडिशियल बॉडीज में प्रैक्टिस करता है, जुडिशियल बॉडीज में प्रैक्टिस करता है, कुछ प्रूव करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी। ये बात क्लियर तौर पे Punjab and Haryana high court ने अपने सीधे शब्दों में बोली है। और यहां पे पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने यह बोला है कि जो पंजाब सरकार ने ए डी ए की, यानी कि assistant district attorney, deputy district attorney जिसको डी डी ए बोलते हैं, जो अपना सात साल के एक्सपीरियंस वालों के लिए होता है, तो यहां पे इनकी भर्तियों के लिए पंजाब सरकार ने जो अपना नोटिफिकेशन निकाली थी, एडवर्टाइजमेंट में लिखा था कि आपको अपना एक्सपीरियंस शो करने के लिए एक साल में छह कोर्ट के ऑर्डर्स हमारे सामने दिखाने पड़ेंगे, तब हम मानेंगे कि हाँ भाई आपका कोर्ट एज एन एडवोकेट आप प्रैक्टिसिंग हो। अगर आप ये नहीं लेके आए तो हम आपको भाई डिबार्ड कर देंगे, हम आपको बाहर निकाल देंगे। तो ये जो पंजाब सरकार का अपने नोटिफिकेशन का जो ये अपना एडवर्टाइज ये अपना क्लॉज है, ये आर्बिट्रेरी है, ये गलत है, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ये बिल्कुल गलत है। इसको पंजाब सरकार का जो नोटिफिकेशन इसको डिवाइड कर दिया जाए, इसको डिलीट कर दिया जाए और इसको हटा दिया गया है। कोर्ट के ऑर्डर ने, कोर्ट ने सीधा ऑर्डर पास कर दिया पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने, ये फालतू का है। एक वकील को केवल अपना bar association का सर्टिफिकेट वो दिखाएगा, बात खत्म, कि हाँ भाई मैं प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हूं, ये देखो भाई bar association ने मुझे सर्टिफिकेट इशू करा हुआ है, that's it. और कोई भी तरह का डॉक्यूमेंट बार वकील को प्रूव करने की जरूरत नहीं है, कोई भी कोर्ट का ऑर्डर लाके ये शो करने की जरूरत नहीं है, और कोई भी कोर्ट का जजमेंट लाके जरूरत नहीं है कि देखो मेरा इस कोर्ट में जजमेंट में नाम है वकील के अंदर, काउंसिल के अंदर, मैं प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हूं, ये कुछ शो करने की जरूरत नहीं है। क्योंकि वकील भाई देखो बहुत सारे वकील होते हैं जो अपने कोर्ट में प्रैक्टिस करना नहीं चाहते, उनका काम अच्छा चल रहा है भाई क्वासी जुडिशियल बॉडीज में, चेक बाउंसिंग के मैटर्स में, रेंट कंट्रोल के मैटर्स में, और भी बहुत सारे ट्रिब्यूनल्स होते हैं। मैं तो बस आपको चुनिंदा बता रहा हूं ताकि आप मेरी बात को गहराई तक समझ पाओ। तो अगर कोई व्यक्ति वैसे प्रैक्टिस कर रहा है तो उसे कोर्ट की तो उसके बाद प्रैक्टिस होगी नहीं, तो क्या वो एडवोकेट नहीं है? गलत बात, वो तब भी एडवोकेट है क्योंकि bar association ने उसको सर्टिफिकेट इशू कर दिया, वो जो मर्जी करे, जहां मर्जी प्रैक्टिस करे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई यहां पे बाहर नहीं है। और पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने बोला है कि जब bar association अपना सर्टिफिकेट इशू करती है, bar association के पास अधिकार होता है कि वो आपके सर्टिफिकेट को कैंसिल कर सकती है, आपको बाहर निकाल सकती है, प्रैक्टिसिंग एडवोकेट के दायरे से बाहर निकाल सकती है। अगर आपके ऊपर जो एलिगेशंस लगे हैं कि आप जो है वकालत करते हुए आप कहीं और दुकानदारी कर रहे हो, कहीं कंपनी में जॉब कर रहे हो, अदर फील्ड की, लॉ की नहीं, अगर तुम अपना कॉर्पोरेट लॉयर हो तो भी तुम रहोगे, प्रैक्टिसिंग रहोगे, लेकिन यहां पे ये नहीं है कि भैया तुम कॉल सेंटर में काम करने लग गए, तुम जो है कहीं दुकान खोल के बैठ गए अपनी, अपना कोई छोटा सा कोई पापा के अपने पुश्तैनी काम में लग के बैठ गए, साथ साथ कह रहे हो हम तो प्रैक्टिसिंग एडवोकेट भी हैं, तो तो जो है तुम्हारे पे एलिगेशन अगर ये लगती है, ये प्रूव हो जाता है, तब bar association तुम्हें बाहर निकाल देता है, याद रखिएगा। या अगर तुम्हारी कहीं पे सरकारी नौकरी लग जाती है, तुमने वकालत करी लेकिन तुमने एस एस सी का पेपर दिया या कोई अन्य पेपर दिया जहां पे तुम्हारी सरकारी नौकरी लग गई, तब तुम्हारा bar association का सर्टिफिकेट है वो एक्सपेल कर दिया जाता है, तुम्हारी जो एक्सपीरियंस जब से काउंट नहीं होती। क्यों भाई? तुम सरकारी नौकरी पे आ गए, दूसरी लॉ की फील्ड से बाहर आ गए, तो बात ही खत्म, तुम्हारा जब लॉ की फील्ड से तुम बाहर आ गए हो वो एक्सपीरियंस तुम्हारा रोक दिया जाएगा। ये मैं जजमेंट का नाम भी आपको बता देता हूं, अगर आपसे कोई बहसबाजी करे ये बात कहां बोली है, किसने बोली है, क्या बोली है, तो सीधा जजमेंट बताना। Jyotsna Rawat and others versus state of Punjab and others दो हज़ार तेईस पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट। जजमेंट की कॉपी मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको प्रोवाइड करा दूंगा, और साथ में मेरी एप्लीकेशन के ऊपर भी लेटेस्ट जजमेंट्स के मैंने फोल्डर बना रखे हैं, वहां भी आपको प्रोवाइड हो जाएंगे, याद रखिएगा। अगर वीडियो पसंद आई है और आपके कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करके लोगों तक अवेयरनेस पहुंचाइए, क्योंकि सोसाइटी में लोगों को पता ही नहीं है इन सारी बातों के बारे में। अगर आप लोग judiciary की तैयारी कर रहे हो, ये बहुत अच्छा टाइम है आप लोगों के लिए बैचेस ज्वाइन करने का एंड अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करने का, क्योंकि आने वाले दो हज़ार चौबीस के अंदर बहुत सारे अपने judiciary exams आने वाले हैं, याद रखिएगा, क्योंकि अभी इलेक्शन का टाइम है, इसीलिए इस चीज के टाइम को हम यूटिलाइज कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर बनाने के लिए। और दूसरा सबसे बड़ा ऑफर यह है कि यहां पर जो है अभी फेस्टिवल सीजन चल रहा है, फेस्टिवल टाइम चल रहे हैं, आपको बहुत बढ़िया बढ़िया ऑफर्स देखने को मिलेंगे, तो आपके पास ये बहुत बढ़िया टाइम है। इंडियन पिनल कोड में अगर आपको लगता है मेरा ये सब्जेक्ट बहुत वीक है, बैच ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको लगता है मेरा एविडेंस एक्ट बहुत वीक है, ये वाला बैच ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि मेरा सी पी सी बहुत वीक है, साथ में लिमिटेशन बहुत वीक है, तो सी पी सी प्लस लिमिटेशन दोनों सब्जेक्ट को ज्वाइन करके मैंने एक अपना नया बैच अपना निकाला हुआ है, आप लोग ये भी ज्वाइन कर सकते हो। और आगे आने वाले टाइम में जैसे राजस्थान के अंदर हमारे माइनर लॉज बहुत सारे आते हैं, दिल्ली के अंदर हमारे माइनर लॉज बहुत सारे आते हैं, वो सारे के सारे अपने मैं माइनर लॉज का एक पर्टिकुलर बैच भी लेके आऊंगा, कॉन्स्टिट्यूशन का बैच भी लेके आऊंगा, सी आर पी सी का भी लेके आऊंगा, ऐसे अलग अलग सब्जेक्ट्स का मैं बैच जरूर लेके आऊंगा। पूरा judiciary सिलेबस हम पूरा कंप्लीट करेंगे, याद रखिएगा। अगर आपको लगता है कि आपको लीगल ड्राफ्ट अपने चाहिए, ये बहुत बढ़िया टाइम है, आप लोग अपने ड्राफ्ट परचेज करके अपना एक लिस्ट बना के रख सकते हो। कभी आप अपना वकालत के अंदर जब वकील के तौर पे अपना केस को प्रोसीड करोगे, सारे ड्राफ्ट आपके पास होने बहुत जरूरी है, याद रखना, वरना बहुत मुसीबत आती है उस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम के अंदर। अगर आप लोग ए आई बी की अपनी तैयारी कर रहे हो, सारे पीवाईक्यूज ऑफिशियल वाले, सारी आंसर कीज ऑफिशियल वाली मैंने एक बैच एक बल्क में बना के रखी हुई है, आप लोग बैच परचेज कर सकते हो, बहुत फायदेमंद है। और आपको लगता है कि यार मेरे को कोई बैच नहीं लेना, मैं आपका ऐप डाउनलोड क्यों करूं, यहाँ पे मैं आपको फ्री मॉक टेस्ट प्रोवाइड कराता हूं। कोई भी एग्जाम्स की तैयारी आप कर रहे हो, judiciary की, ए पी ओ की, जे एल ओ की, सारे एग्जाम्स के आपको मॉक टेस्ट मैं सब्जेक्ट वाइज प्रोवाइड आपको अपलोड कर दूंगा। धीरे धीरे कुछ अपलोड हो चुके हैं, कुछ आने वाले टाइम में अपलोड हो जाएंगे। और जो भी एग्जाम की नोटिफिकेशन आती है वो सबसे पहले मैं अपडेट कर देता हूं आपको अपनी एप्लीकेशन की मदद से। फ्री लीगल जी के के नोट्स आपको मेरी एप्लीकेशन के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल प्रोवाइड होंगे, latest judgments free of cost बिल्कुल प्रोवाइड होंगे, सारी चीजें आपको प्रोवाइड होती हैं। तो इसलिए आपको एप्लीकेशन मेरा डाउनलोड करना बहुत जरूरी है। अगर पसंद आता है, फायदा दिखता है तो अवेल जरूर करिएगा। तो वीडियो को लाइक करिएगा, लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।